Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel is My Investment. Stock market में फ्रेंड्स हर इंसान चाहता है कि वो INVEST करे और करोड़पति बने, क्योंकि हिस्टोरिकली STOCK MARKET ने सबसे ज़्यादा रिटर्न किसी भी इन्वेस्टमेंट इंस्ट्रूमेंट में कमा के दिया है। उसके बाद भी ज़्यादातर लोगों को STOCK MARKET में LOSS होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको वो गलतियां बताने वाले हैं जो आम इन्वेस्टर, स्पेशली नया इन्वेस्टर और रिटेल इन्वेस्टर करता है, जिसकी वजह से उसे STOCK MARKET में भारी LOSS होता है। कई बार ऐसा होता है जो उसने कमाया है वो भी चला जाता है और उसकी पूरी कैपिटल इरोड हो जाती है। अगर फ्रेंड्स आप इन कुछ बातों का ध्यान रखें और ये गलतियां ना करें तो आप STOCK MARKET में एक बहुत मोटा पैसा कमा सकते हैं, STOCK MARKET से करोड़पति बन सकते हैं। इस वीडियो को एंड तक ध्यान से देख लीजिए कि क्या गलतियां आप करते हैं, इन गलतियों से बचे तो STOCK MARKET में पैसा कमाने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता। फ्रेंड्स, सबसे बड़ी प्रॉब्लम STOCK MARKET में ये है कि STOCK MARKET में जो नया इन्वेस्टर, कम नॉलेज वाला इन्वेस्टर आता है, वो रातों रात अमीर बनना चाहता है। सेम इन्वेस्टर जो बैंक में एफडी करा के सात परसेंट छः परसेंट रिटर्न के लिए दस साल वेट कर सकता है, STOCK MARKET में उसको वो रिटर्न एक दिन, दो दिन, एक हफ्ते में चाहिए। वो पेशेंस के साथ INVEST कर ही नहीं सकता, उसको तो तुरंत पैसा डबल चाहिए। अब जल्दी से अमीर बनने का एक सपना ऐसा है जो STOCK MARKET में पूरा कैपिटल इरोड कर देता है। दूसरा सबसे बड़ा कारण, misleading advertisement and tips. WhatsApp group, Telegram channel, Facebook, YouTube, कहीं से भी कोई मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन मिल गई कि दस वाला शेयर पाँच सौ हो जाएगा, हज़ार हो जाएगा, दो हज़ार हो जाएगा, शेयर तीन गुना हो जाएगा, पाँच गुना हो जाएगा, अपना कोई रिसर्च नहीं, कोई बिना किसी बेसिस के सिर्फ मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट टिप्स को फॉलो करना एक बहुत बड़ा कारण है, इससे इन्वेस्टर को बहुत बड़ा LOSS होता है। जब भी आप इन्वेस्टमेंट करें या कोई ट्रेड लें, आपका गोल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। जैसे अगर आपने रिसर्च करके कोई शेयर खरीदा LONG TERM के लिए, तो फ्रेंड्स आपका गोल क्लियर है कि हाँ मुझे एक साल दो साल रखना है। पर ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, उनके पास कोई गोल नहीं है, किसी के भी कहने में सुनने में आके स्टॉक ले लिया, अगर वो बढ़ गया तो भी नहीं बेचेंगे कि पाँच सौ हो जाएगा, हज़ार हो जाएगा, वो गिर गया तो भी नहीं बेचेंगे, उन्हें कुछ नहीं पता है, कोई गोल नहीं है, जिस वजह से क्या होता है पूरी कैपिटल कई बार एरोड हो जाती है। कई बार ऐसा होता है कि किसी टिप्स पे या किसी उस पे उनका पैसा बन भी जाता है, पर उस पैसे को फिर अगले स्टॉक में लगा देते हैं ऐसे ही टिप्स के बेस पर, वहाँ कैपिटल इरोड हो जाती है।
फ्रेंड्स, सबसे बड़ी प्रॉब्लम STOCK MARKET में क्या है कि हर बंदा एनालिस्ट बन गया है, जिसको किसी कंपनी के बैलेंस शीट्स का नहीं पता है, फंडामेंटल्स का नहीं पता है, रेशियोज का नहीं पता है, बिजनेस मॉडल का नहीं पता है, सिर्फ स्पेकुलेशन पे हर इंसान आपको बताएगा कि 10 वाला स्टॉक 1000 हो जाएगा, 100 वाला स्टॉक 500 हो जाएगा। रीज़न नहीं पूछो, फंडामेंटल्स क्या है कंपनी के, क्यों होगा, इसके बारे में कोई बात नहीं है, सिर्फ हो जाएगा। और आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी जो बहुत पुरानी है, ऑब्सोल्यूट है, स्टॉक में ऑलरेडी डिस्काउंटेड है। ये चीज़ दोनों साइड है, ऐसा नहीं कि सिर्फ ये बताएंगे कि 10 वाला 100 हो जाएगा, 100 वाला भी बता देंगे 10 हो जाएगा जब गिरना शुरू होगा, और आप बेच के निकल जाएंगे, स्टॉक आपको पता लगा वहाँ से 4-5 गुना बढ़ गया। तो आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी जो आउटडेटेड है या फिर स्टॉक में ऑलरेडी डिस्काउंटेड है। आपके पास खुद की नॉलेज नहीं है, सिर्फ स्पेकुलेशन, स्पेकुलेशन के बेस पे अगर आप पैसा लगाओगे, हो सकता है एक दो बार आप पैसा कमा लो, पर आप यकीन मानिए कि LONG TERM में आपको सिर्फ लॉस होगा। और अगर जो आपने कमाया है आप ऐसा फंसोगे कि जो कमाया था वो तो जाएगा ही जाएगा, आपकी पूरी कैपिटल इरोड हो जाएगी। फ्रेंड्स, एक और प्रॉब्लम है कि सब जो फॉलिंग नाइफ है उसको कैच करने की कोशिश करते हैं। यस बैंक का एग्जाम्पल ले लीजिए, DHFL का एग्जाम्पल ले लीजिए, पीसी ज्वेलर्स, वक्रांगी, मनपसंद बेवरेजेस भरे पड़े हैं पिछले एक डेढ़ साल में एग्जाम्पल पर। लगता है इन्वेस्टर्स ने, ट्रेडर्स ने कुछ नहीं सीखा है। जब गिरता है स्टॉक तो उसको खरीदने की ऐसी होड़ मचा देते हैं कि नहीं 100 रुपये से घट के 10 रुपये आ गया, 20 रुपये भी आ गया, मेरा पैसा तो डबल हो जाएगा। फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर कोई स्टॉक बहुत ज़्यादा एक्सेप्शनली गिरा है, उसके फंडामेंटल्स ख़राब हुए हैं, तो आपको वो रीज़न जानना पड़ेगा कि किस कारण से ये गिरा है। अगर बढ़ सकता है तो उसमें ऐसा क्या है कि स्टॉक बढ़ सकता है, कौन सी वैल्यूएशंस उसके अंदर बची है। जब तक आप फंडामेंटल्स नहीं जानोगे तब तक स्टॉक खरीद के आपको सिर्फ और सिर्फ लॉस होगा। फिर ज़्यादातर इन्वेस्टर क्या करते हैं, लॉस को तो रखे रखते हैं, स्टॉक का जीरो होने का ही शायद वेट करते हैं और प्रॉफिट्स को कई बार बहुत जल्दी क्विक कर, क्विकली बुक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, किसी भी स्टॉक को आप प्रॉफिट या लॉस होल्ड तब करो जब आपको ये नॉलेज हो। अगर लॉस हो रहा है, आपको पता है कंपनी अच्छी है, रिवाइव करेगी, आप उसको होल्ड करिए। प्रॉफिट हो रहा है, आपको पता है वैल्यूएशंस महंगे हैं, आप प्रॉफिट को बुक करिए। पर ये चीज़ नॉलेज बेस्ड होनी चाहिए, वैल्यूएशन बेस्ड होनी चाहिए, सिर्फ स्पेकुलेशन पे वो चीज़ काम नहीं कर सकती। फ्रेंड्स, STOCK MARKET में क्या वो सही तरीका है जिसको फॉलो करके आप मोटा पैसा कमा सकते हैं? पहले तो जो मैंने आपको बताया है वो गलतियों का अवॉइड करना है। उसके बाद फ्रेंड्स, मार्केट कहीं नहीं जा रही है, यहीं पर ही है, हमेशा यहीं रहेगी। आप एटलीस्ट बेसिक सीख लीजिए मार्केट का। मैंने ही अपने चैनल्स पे काफ़ी वीडियोस बेसिक्स को लेकर डाली हुई है। उसके बाद INVEST करिए।
सबसे पहली बात, आपको आपके रिस्क एपेटाइट पता होनी चाहिए। अगर मेरा पोर्टफोलियो एक करोड़ का है फ्रेंड्स और एक दो लाख रुपए मैंने किसी ऐसे रिस्की शेयर में लगा दिए जहां कैपिटल इरोड होने का डर है, वो इरोड हो भी गई तो कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं पड़ेगा उस बंदे को जिसका पोर्टफोलियो साइज बहुत बड़ा है। अगर आपके पास है ही हज़ार रुपये या दस हज़ार रुपये आपने लगाने, वही आपने ऐसे स्क्रैप स्टॉक में लगा दिया जहाँ कैपिटल इरोड हो गई, तो आपके पास कैपिटल भी नहीं बची कि आप किसी और स्टॉक में लगा के जो है अपना लॉस जो है रिकवर कर लें। किसी भी स्टॉक को आप किसी भी एनालिस्ट, टीवी एंकर, किसी की भी रिकमेंडेशन पे खरीद रहे हो, अपनी बेसिक रिसर्च ज़रूर करें फ्रेंड्स। इतना बेसिक कम से कम थोड़ा बहुत उसके बारे में जानें। आप कोई ट्रेड ले रहे हैं या LONG TERM investment कर रहे हैं, कि बेसिक रिसर्च ज़रूर करें। जब भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन किसी यूट्यूब चैनल, टेलीग्राम, व्हाट्सएप कहीं से भी मिले तो उसके सोर्स का ज़रूर पता करें कि ये इन्फॉर्मेशन जेन्युइन है भी या नहीं, और ये न्यूज़ स्टॉक के प्राइस में ऑलरेडी डिस्काउंटेड है या नहीं। आपने ग्लेनमार्क के केस में देखा, कोविड के ड्रग की न्यूज़ आई, स्टॉक इतना ज़्यादा बढ़ा, उसके बाद लोगों ने ले लिया तो हज़ार रुपये चला जाएगा। हमने वीडियो में अपनी बता दिया कि ओवर बॉट है, मत लीजिए। आप देखिए स्टॉक वहाँ से कितना नीचे आ चुका है। मान के चलिए कि उस स्टॉक ने जो हाई बनाया है उसको ब्रेक करने में हो सकता है स्टॉक को यहाँ से एक दो साल लग जाए। ऐसे एग्जाम्पल्स भरे पड़े हैं, तो आप बेसिक रिसर्च करिए, उसके बाद ही स्टॉक को लीजिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप कोई ट्रेड ले रहे हैं इंट्राडे के लिए, पोजिशनल ट्रेड, तो अपना स्टॉप लॉस बिल्कुल स्ट्रिक्ट रखिए। जब आपको पता है कि आपने ये सिर्फ शॉर्ट टर्म या इंट्राडे के लिए लिया है तो आपको वो स्टॉक कभी भी होल्ड नहीं करना, क्योंकि सबसे ज़्यादा नुकसान इन्वेस्टर का अगर हुआ है तो वो इसी चक्कर में हुआ है कि उसने ट्रेडिंग के लिए लिया, स्टॉप लॉस नहीं लगाया, स्टॉक होल्ड हो गया, आने वाले टाइम में पूरी तरह से कैपिटल इरोड हो गई। कई बार तो ऐसा होता है कि उसको नॉलेज नहीं होती, वैल्यूएशंस का, कंपनी की क्वालिटी का पता नहीं होता, वो होल्ड करता है स्टॉक, उसके प्राइस पे आता है, वो बेच के निकल जाता है। लेटर ऑन वो छः महीने एक साल बाद देखता है कि वहाँ से स्टॉक डबल ट्रिपल हो गया। फ्रेंड्स, आप स्टॉक को तभी होल्ड करोगे जब आपको एटलीस्ट उसकी वैल्यूएशंस का ये पता होगा कि ये स्टॉक महंगा है, सस्ता है, स्टॉक की क्वालिटी क्या है। तो थोड़ा सा बेसिक सीख लीजिए, उसके बाद मार्केट में INVEST करिए। मार्केट कहीं नहीं जा रहा है। स्पेकुलेशंस और टिप्स के बेस पे अगर आप बिना सोचे समझे पैसा डालोगे तो आपको कैपिटल लॉस तो होगा ही होगा। STOCK MARKET जो ज़बरदस्त तरीके से बढ़ रही है, जो इतने स्टॉक्स अच्छा रिटर्न दे रहे हैं, उसका बेनिफिट भी आपको नहीं मिल पाएगा। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank.